यदि आपको BLACK STOOL आता है, पस आता है, आपको SMELLING होती है स्टूल के लेवल पे और ये लगातार आपको कुछ समय तक रहता है, तो आपको हो सकता है कि कुछ डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स हो, मेटाबॉलिक प्रॉब्लम हो, या फिर उसके पीछे कोई इन्फेक्शन का रीज़न हो सकता है, किडनी में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, आपके लिवर में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर आपके पेनक्रियाज के लेवल पे कुछ चेंज हो सकता है। बट इससे घबराने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं है। ये केवल टू परसेंट लोगों में किसी इन्फेक्शन का या किसी बीमारी का या किसी बहुत बड़े चेंज का इंडिकेशन हो सकता है, लेकिन 98% लोगों में BLACK STOOL का आना, पस का आना, स्मेल का आना, ये कोई बहुत डेंजरस संकेत नहीं है। ये एक नॉर्मल रूटीन है और आपका जैसे फूड चेंज होता है वैसे ही आपका स्टूल का कलर चेंज होता है, उसकी जो कंसंट्रेशन है वो चेंज होगी। कई बारी थोड़ा सा आपका जो स्टूल है वो लिक्विड फॉर्म में हो सकता है, कई बारी थोड़ा सा हार्ड फॉर्म में हो सकता है और कई बारी थोड़ी ज़्यादा स्मेल भी आ सकती है। तो ये सब कुछ डिसाइड होता है कि आपने क्या फूड लिया है और वो फूड के बाद मेटाबॉलिक सब प्रोडक्ट यानी बेस प्रोडक्ट उसका फाइनली क्या क्रिएट हुआ और उसका फिर कलर, और वो गाढ़ा होगा, पतला होगा, ब्लैक होगा या वाइट होगा, ये सब फूड के जो केमिकल रिएक्शंस होते हैं बॉडी के अंदर, जो भी हम फूड खाते हैं उसके साथ एंजाइम, उसके साथ एच सी एल, फिर कुछ और विटामिन्स, फिर आपके पेनक्रियाज का सिक्रीशन, और there are n number of the things जो आपके पेट के लेवल पे स्टूल के, आ, के कलर को डिसाइड करते हैं, प्रभावित करते हैं। लेकिन बहुत सारे लोगों की लगातार एक क्वेरीज रहती है कि मेरा BLACK STOOL आ रहा है, मुझे कुछ बहुत बड़ी बीमारी हो गई, मुझे पस आ गया, बहुत बड़ी बीमारी हो गई, मुझे स्मेल आती है स्टूल में, ये बहुत बड़ी बीमारी हो गई। तो ये सब फियर साइकोसिस आप डेवलप ना करें। गूगल गुरु से या इधर उधर से इंफॉर्मेशन लेके या सोशल मीडिया पे कोई वीडियो देख के आप कोई इंटरप्रिटेशन ना बनाएं, कोई कंक्लूडिव थॉट ना आप पैदा करें अपने लिए, या कोई डायग्नोसिस खुद से ही ना बना लें कि हमें ये प्रॉब्लम हो गई है। पीछे बहुत सारे लोगों ने मेरे क्लिनिक में विज़िट किया और एक पेशेंट ने क्लियरली बोला कि मुझे BLACK STOOL आ रहा है और मुझे कुछ कैंसर या टीबी हो गया। एक पेशेंट ने बोला कि मुझे पस आता है और इस वजह से मैं बीमार हूँ। बहुत सारे लोग कहते हैं कि भाई SMELLING बहुत ज़्यादा हो रही है, यानी इसका मतलब मेरा पेट ख़राब हो गया। तो ये सब मिथ है और ये एक आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन है। इसके आधार पे कोई भी डायग्नोसिस बना लेना या कोई धारणा बना लेना ये गलत है। ये आपको और ज़्यादा बीमार करेगी। इससे आपका शरीर बीमार हो ना हो, आप अपने लिए डिप्रेशन, एंजाइटी, कन्फ्यूज़न और एक ओसीडी डेवलप कर रहे हैं, जिसका कि बाद में रिजल्ट ये होगा कि उस नेगेटिव एटीट्यूड का, उस फियर का, उस ओपिनियन का उस सारी इन्फॉर्मेशन का जो रिजल्ट है वो ये होगा कि आपके शरीर में बहुत सारी प्रॉब्लम्स पैदा होंगी, आपका मेटाबॉलिक सिस्टम जो है वो पूरा बदल जाएगा और फिर आप पेट ख़राब है इस प्रक्रिया में लग जाएंगे और लगातार कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चलता रहेगा और कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं कोई ना कोई चीज़ आपको ऐसी मिल जाएगी जो आपके ब्रेन को ट्रिगर करती रहेगी। तो पहले मैं आपको सबको ये सलाह दूंगा कि इस थॉट को इमीडिएटली स्टॉप करिए। जब तक कोई एविडेंस ना हो, जब तक कोई symptoms या रिपोर्ट के आधार पे कोई फिजिशियन आपको कोई कंफर्मेटरी डायग्नोसिस ना बना ले, आपको मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने से अपना कोई डायग्नोसिस मत बनाइए। अब हम दूसरी बात पे आते हैं। कुछ केसेस में ये देखा जाता है कि BLACK STOOL के आने के पीछे कारण आपको कोई लिवर संबंधित इन्फेक्शन हो सकता है और पस आने के पीछे आपका जो कारण है वो आपको गैस्ट्राइटिस हो सकता है, अमेबिक डिसेंट्री हो सकती है या कोई दूसरे आपके इंटेस्टाइन के लेवल पे या पेट के लेवल पे कुछ इन्फेक्शन हो सकते हैं जिसके कारण आपको PUS सेल्स आ सकते हैं। अब बात आती है स्मेल की, या बहुत ज़्यादा आपका जो हार्ड स्टूल आता है उसके पीछे क्या रीज़न रहता है। यदि आप बहुत ज़्यादा फैट, बटर, कंसनट्रेटेड फैट आप लेते हैं या फिर बहुत ज़्यादा मटन, चिकन, एग खाते हैं आप, या दालें खाते हैं, राजमा खाते हैं, तो फिर आपके स्टूल में आपको स्मेल भी ज़्यादा आएगी और PUS सेल्स भी आपको दिख सकते हैं। PUS सेल्स का सीधा सा इंडिकेटर इंडिकेशन ये होता है कि PUS सेल्स यदि एक लिमिट से ज़्यादा आपके पेशाब में या आपके स्टूल में बढ़ जाएं तो वो एक इन्फेक्शन को इंडिकेट करती हैं। बट ये मात्र एक इंडिकेशन होता है, ऐसा नहीं है कि खाली PUS सेल्स के बढ़ जाने से आपको कोई डायग्नोसिस बन जाएगी। उसके साथ साथ कुछ और एग्जामिनेशन, कुछ और symptoms चाहिए हमें जिसके आधार पे एक डायग्नोसिस बनेगा। उसके बाद आता है कि यदि कुछ ऐसा है तो फिर आप इसको कैसे ट्रीट कर रहे हैं, इसको कैसे डील करें। यदि आप बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हैं और आप इन चीज़ों को इतना माइक्रो लेवल पे एनालाइज करते हैं तो फिर आप क्लियरली आप टाइम से खाना खाइए, तीन से चार लीटर पानी पीजिए, खाने को अच्छे से चबा के खाइए, आप खाने में जंक फूड, पैक्ड फूड मत रखिए, सॉफ्ट ड्रिंक, कोल्ड ड्रिंक मत रखिए, स्मोकिंग मत करिए और आप कंसनट्रेटेड फैट मत खाइए। कंसनट्रेटेड फैट से मेरा मतलब है कि आप घी और घी से बनी चीज़ें आप छोड़ दीजिए, क्योंकि नेचर ने फैट, कंसनट्रेटेड फैट नहीं बनाया है, नेचर ने दूध बनाया है, तो आप दूध पी लीजिए, आप दही पी लीजिए, आप छाछ खा लीजिए, ठीक है। उसके बाद ये आता है कि जो आप शुगर और शुगर से बनी चीज़ें यानी सफ़ेद चीनी और चीनी से बनी चीज़ें आप अवॉइड करिए, उसकी जगह आप नेचुरल गुड़ खाइए, शक्कर खाइए, हनी खाइए और जो आपके मीठे फ्रूट्स हैं वो आप मीठे के रूप में ले सकते हैं, किशमिश खा सकते हैं, पिंड खजूर खा सकते हैं, मिश्री खा सकते हैं। तो ये नेचुरल शुगर आप लीजिए। यदि आप नेचुरल शुगर लेंगे, आप नेचुरल फैट लेंगे, वेजिटेबल्स फ्रूट लेंगे, फाइबर्स अच्छे से रखेंगे, अच्छे से कर्ड रखेंगे अपने फूड में और तीन से चार लीटर पानी पियेंगे, तो फिर आपका BLACK STOOL वाला मसला, स्टूल हार्ड आने वाला मसला, PUS सेल्स का मसला और स्पेलिंग सॉरी SMELLING वाला जो प्रॉब्लम है, जो मसला है, वो कम्प्लीटली ठीक हो जाएगा, रेगुलेट हो जाएगा। अब इसके बावजूद भी यदि आपको BLACK STOOL की, PUS की स्मेल की समस्या बनी रहती है और उसके कारण आपको कुछ आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ में या आपकी जो डे टू डे लाइफ है उसमें कुछ तकलीफ़ हो रही है आपको, तो फिर आप इस symptoms को फिजिशियन के साथ डिस्कस करिए। PUS सेल्स का लगातार आना या लगातार लूज मोशन होना या फिर BLACK STOOL का आना, यदि एक टाइम मतलब मोर देन थ्री डेज से ज़्यादा यदि लगातार आता है तो फिर आपको कुछ तकलीफ़ हो सकती है। फिर उसके अंडर अंडरलाइन कॉज को समझना होगा, कुछ इन्वेस्टिगेशन कराने होंगे और उसके बाद आपको एक कोर्स दिया जाएगा। यदि आपका इन्फेक्शन है तो three to five days antibiotic course में यू विल बी फाइन। यदि आपको वॉर्म्स हैं तो फिर आपको डीवॉर्म किया जाएगा और यदि और किसी लेवल पे कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो उसको फिर अकॉर्डिंग द कॉज ट्रीट किया जाएगा, लेकिन आप कम्प्लीटली ठीक हो जाएंगे। तो आप अपने symptoms को समझिए यदि ऐसा कुछ है, और यदि आपको CONSULTATION चाहिए तो आप नियर बाई फिजिशियंस के पास जा सकते हैं। यदि आपको हमसे CONSULTATION चाहिए तो आप व्हाट्सएप मैसेज करिए, CONSULTATION लीजिए, बट मेक श्योर कि अननेसेसरी एक्स वाई जेड इन्फॉर्मेशन के आधार पे, जो कि साइंटिफिक नहीं है, जो कि एक इंस्टीट्यूशनल क्वालिफाइड पर्सन से नहीं आई है, उसको आधार मान के आप अपने को अननेसेसरी बीमार ना करें। Thank you very much and take care yourself.